नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस क्लास में UP triple S C vdo exam के लिए सिंधु घाटी सभ्यता से टॉप 25 मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे। सबसे पहले थ्योरी सेक्शन को डिस्कस करेंगे, फिर उसी से संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्न को सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों, vdo exam में सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित प्रश्न जरूर पूछा जाता है, इसलिए आप लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से और लास्ट तक देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले थ्योरी सेक्शन को डिस्कस करते हैं। देखिए दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता की सर्वमान्य तिथि 2350 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व मानी गई है और सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। पूछा जाता है हड़प्पा सभ्यता किसे कहा जाता है, तो सिंधु घाटी की सभ्यता को ही हड़प्पा सभ्यता कहा जाता है। सिंधु सभ्यता की खोज 1921 में राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी। याद रखिएगा, सिंधु सभ्यता की खोज 1921 में राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी। अगला पॉइंट है दोस्तों, 1922 में राखाल दास बनर्जी द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल मोहनजोदड़ो की खोज की गई थी। मोहनजोदड़ो की खोज राखाल दास बनर्जी ने की थी। कब की थी? 1922 में की थी। मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ मृतकों का टीला होता है। इंग्लिश में इसे माउंड ऑफ द डेड कहते हैं। दोनों याद रखिएगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों याद रखिएगा, क्योंकि दोनों से प्रश्न पूछा जाता है। अगला पॉइंट है, सिंधु सभ्यता को आद्य ऐतिहासिक अथवा कांस्य युग में रखा जाता है। पूछा जाता है सिंधु सभ्यता को किस युग में रखा जाता है, तो कांस्य युग में रखा जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल मोहनजोदड़ो है, जबकि भारत में इसका सबसे बड़ा स्थल राखीगढ़ी है। अगला पॉइंट है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त स्नानागार संभवतः सिंधु सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत है, जिसके मध्य स्थित स्नान कुंड ग्यारह दशमलव आठ आठ मीटर लंबा, सात दशमलव जीरो एक मीटर चौड़ा एवं दो दशमलव चार तीन मीटर गहरा है। लोथल एवं सुरकोटदा सिंधु सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह था। यहाँ से प्रश्न जरूर पूछा जाता है। प्रश्न पूछा जाता है सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कौन था, तो याद रखिएगा लोथल एवं सुरकोटदा ये सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह था। यहाँ पर लोथल से संबंधित कुछ तथ्य देखेंगे। लोथल हड़प्पा कालीन बंदरगाह स्थल है। यह भारत के गुजरात राज्य में भोगवा नदी के तट पर स्थित है। इसकी खोज 1955 से 60 के बीच में रंगनाथ राव या एस आर राव, रंगनाथ राव को एस आर राव भी कहा जाता है, इनके द्वारा की गई थी। लोथल को मिनी हड़प्पा के नाम से जाना जाता है। लोथल को मिनी हड़प्पा के नाम से भी जाना जाता है। लोथल से मनका बनाने का कारखाना, गोदीवाड़ा, धान के साक्ष्य, अग्निकुंड के साक्ष्य तथा युगल समाधान के साक्ष्य मिले हैं। अगला पॉइंट है सुरकोटदा। इससे भी संबंधित कुछ तथ्य देखेंगे। सुरकोटदा गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। यहाँ से घोड़े की अस्थियां तथा एक कब्रगाह के अवशेष प्राप्त हुए हैं। सुरकोटदा से समाधान की एक नई विधि कलश समाधान का उदाहरण प्राप्त हुआ है। सभी तथ्य ध्यान से देखते हुए चलिए इसी से संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्न आगे सॉल्व करेंगे। सिंधु सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। इसके कुछ प्रमुख नगर निम्न हैं: मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, गड़वारीवाला, धौलावीरा, राखीगढ़ी एवं कालीबंगन। अब इनमें से कुछ महत्वपूर्ण तथ्य को देख लेते हैं। सबसे पहले धौलावीरा की बात कर लेते हैं। हड़प्पा काल का पूरा स्थल धौलावीरा ये गुजरात के कच्छ के रण के मध्य स्थित द्वीप खादिर में स्थित है। धौलावीरा तीन भागों में विभाजित था। याद रखिएगा, धौलावीरा तीन भागों में विभाजित था। धौलावीरा नगर के महाप्रसाद वाले भाग के उत्तर में एक विस्तृत संपूर्ण एवं व्यापक समतल मैदान के अवशेष मिले हैं। इसके उत्तर में नगर का मध्य भाग है जिसे पूर्व की संज्ञा दी गई थी। इसके पूर्व में नगर का तीसरा महत्वपूर्ण भाग स्थित है जिसे निचला शहर या अवम नगर कहा जाता है। अगला है दोस्तों, धौलावीरा भारत में स्थित सिंधु सभ्यता का दूसरा सबसे बड़ा नगर है। धौलावीरा की खोज उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में जेपी जोशी ने की थी। उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में जेपी जोशी ने की थी। धौलावीरा से विशाल जलाशय के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। याद रखिएगा, धौलावीरा से विशाल जलाशय के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। सिंधु सभ्यता की लिपि भावचित्रात्मक थी। यह लिपि दाएं से बाएं लिखी जाती थी। सिंधु समाज मातृसत्तात्मक था। कैसा था? मातृसत्तात्मक था। हड़प्पा काल की मुहरें वर्गाकार, त्रिकोणी तथा आयताकार होती थीं। हड़प्पा संस्कृति की मुहर और टेराकोटा कला पर बैल, गैंडा, हाथी और बाघ का चित्र मिलता है। टेराकोटा पकी हुई मिट्टी से बनाई गई मूर्तियां होती थी। सभी पॉइंट ध्यान से देखते हुए चलिए। हड़प्पा संस्कृति की मुहर और टेराकोटा कला पर गाय को नहीं दर्शाया गया था, इसे आप लोग याद रखिएगा। यहाँ से प्रश्न पूछा गया है। पांचवी छठी शताब्दी ईसा पूर्व में तुर्की लोगों ने सिंधु के पूर्व में लोगों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली भाषा को हिंदवी कहा था। क्या कहा था? हिंदवी कहा था।
अगला है दोस्तों, पांचवी छठी शताब्दी ईसा पूर्व में सिंधु नदी के पूर्व के क्षेत्र को संदर्भित करने के लिए फारसी शब्द हिंदू का प्रयोग किया गया था। तुर्कों ने सिंधु के पूर्व के लोगों को हिंदू, उनकी भूमि को हिंदुस्तान और उनकी भाषा को हिंदवी कहा था। अगला पॉइंट है, हड़प्पा सभ्यता के दौरान डांसिंग गर्ल नर्तकी की कांस्य प्रतिमा बनाने के लिए मोम लोपी ढलाई लास्ट वैक्स कास्टिंग तकनीक का प्रयोग किया गया था। यह प्रसिद्ध मूर्ति मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई थी। अगला पॉइंट है ताम्रपाषाण युग। ताम्रपाषाण युग नौ पाषाण युग के बाद शुरू होता है। यह लगभग 2000 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व के आसपास कांस्य युग का ही एक भाग माना जाता है। इस काल में मनुष्य पत्थर के औजारों के साथ साथ तांबे के औजार भी उपयोग करने लगे थे। यहाँ से भी प्रश्न पूछा गया है। अगला पॉइंट है, तांबे का पहली बार उपयोग ताम्र पाषाण युग में हुआ था। पूछा जाता है तांबे का पहली बार उपयोग किस युग में हुआ था? तो ताम्र पाषाण युग में हुआ था। मनके बनाने के कारखाने लोथल एवं चन्हू दड़ों से मिले हैं और सिंधु सभ्यता की मुख्य फसल गेहूं और जौ थी। सभी तथ्य ध्यान से देखते हुए चलिए। सर्वप्रथम कपास पैदा करने का श्रेय सिंधु सभ्यता के लोगों को ही दिया जाता है। जुते हुए खेत और नक्काशीदार ईंटों के प्रयोग का साक्ष्य कालीबंगन से प्राप्त हुआ है और सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन ये राजस्थान राज्य में है। पूछा जाता है कालीबंगन किस राज्य में है? तो राजस्थान राज्य में है। सेल खड़ी पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मोहरों के निर्माण में किया जाता था। पूछा जाता है हड़प्पा काल की मोहरों के निर्माण में किस पदार्थ का उपयोग किया जाता था? तो सेल खड़ी पदार्थ का उपयोग किया जाता था। अब यहाँ से दोस्तों टॉप 25 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो केवल सिंधु घाटी सभ्यता से ही संबंधित हैं। पहला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ क्या है? तो आपको बताया गया है माउंड ऑफ द डेड या मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ है मृतकों का टीला या mound of the dead. B option आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? देखिए दोस्तों, हड़प्पा सभ्यता की खोज 1921 में हुई थी। किसने की थी? राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता में वृहत स्नानागार कहाँ पाया गया है? तो इसका जवाब है मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। सिंधु सभ्यता में बृहद स्नानागार मोहनजोदड़ो में पाया गया है। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। हड़प्पा सभ्यता का एक प्रमुख बंदरगाह कौन था? याद रखिएगा, हड़प्पा का एक प्रमुख बंदरगाह लोथल था। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खुदाई की खोज किसने की थी? तो इसका जवाब है दोस्तों एस आर राव ने की थी। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। 1955 से 60 के मध्य में एस आर राव ने लोथल की खुदाई की खोज की थी। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता में घोड़े की अस्थियों का अवशेष कहाँ से मिला है? तो इसका जवाब है दोस्तों सुरकोटदा से प्राप्त हुआ है। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। सुरकोटदा दोस्तों ये गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? देखिए दोस्तों सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन राजस्थान में है। अगला प्रश्न है, हड़प्पा काल का इनमें से कौन सा नगर तीन भागों में विभाजित था? आपको बताया गया था धौलावीरा ये तीन भागों में विभाजित था। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, किस युग में तांबे का पहली बार उपयोग किया गया था? इसका जवाब है ताम्र पाषाण युग में तांबे का पहली बार उपयोग किया गया था। अगला प्रश्न है, हड़प्पा संस्कृति की मुहर और टेराकोटा कला पर निम्न में से किस जानवर को दर्शाया नहीं गया था? तो आपको बताया गया था गाय को नहीं दर्शाया गया था। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के दौरान डांसिंग गर्ल नर्तकी की कांस्य प्रतिमा बनाने के लिए किस तकनीक का इस्तेमाल किया गया था? इसका जवाब है दोस्तों मोमलोपी ढलाई कास्टिंग तकनीक का इस्तेमाल किया गया था। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। पांचवी छठी शताब्दी ईसा पूर्व में तुर्की के लोगों ने सिंधु के पूर्व में लोगों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली भाषा को क्या कहा था? देखिए दोस्तों तुर्की के लोगों ने सिंधु के पूर्व में लोगों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली भाषा को हिंदवी कहा था। क्या कहा था? हिंदवी कहा था। बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो पहला है, सिंधु लोग कपास का उत्पादन करने वाले पहले थे। ये बिल्कुल सही है। यहाँ पर दोस्तों पहला ही ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुहरों के निर्माण में किया जाता था? इसका जवाब है सेलखड़ी पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुहरों के निर्माण में किया जाता था। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? देखिए दोस्तों हड़प्पा सभ्यता ये कांस्य युग की सभ्यता थी। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। हड़प्पा सभ्यता के निवासी कैसे थे? देखिए दोस्तों हड़प्पा सभ्यता के निवासी शहरी थे। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? इसका जवाब है दोस्तों ईंटों से बनाए जाते थे। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है।
हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? इसका जवाब है कपास के उत्पादन में सर्वप्रथम थे। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। सर्वप्रथम कपास पैदा करने का श्रेय सिंधु सभ्यता के लोगों को दिया जाता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। सिंधु घाटी की सभ्यता के किस पुरास्थल से नाव के चित्र या मॉडल प्राप्त हुए हैं? नाव के चित्र या मॉडल मोहनजोदड़ो तथा लोथल से प्राप्त हुए हैं। अगला प्रश्न है, हड़प्पाकालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तो याद रखिएगा, अभी तक लोहे की प्राप्ति नहीं हुई है। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, युगल समाधान संस्कार का प्रमाण कहाँ से मिला है? इसका जवाब है दोस्तों, युगल समाधान संस्कार का प्रमाण लोथल से मिला है। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे। देखिए दोस्तों, सिंधु घाटी के लोग मातृशक्ति में विश्वास करते थे। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता कहाँ से चलता है? इसका जवाब है धौलावीरा से। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता धौलावीरा से चलता है। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, मनके बनाने के कारखाने कहाँ से मिले हैं? देखिए दोस्तों, मनके बनाने के कारखाने लोथल एवं चन्हूदड़ो से मिले हैं। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, जुते हुए खेत और नक्काशीदार ईंटों के प्रयोग के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? देखिए दोस्तों, जुते हुए खेत और नक्काशीदार ईंटों के प्रयोग के साक्ष्य कालीबंगन से प्राप्त हुआ है। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट है। तो इस प्रकार से आज की यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। ये सभी प्रश्न वीडियो एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। यहाँ से वीडियो एग्जाम में प्रश्न देखने को जरूर मिलेगा। उम्मीद है यह वीडियो आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए और कमेंट में लिखकर जरूर बताइए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।